Hello friends, welcome to Babs Kitchen. आज मैं आपके साथ white sauce pasta की recipe share करूंगी। White sauce pasta बहुत ही टेस्टी बनता है, सभी को ही pasta बहुत अच्छा लगता है। अगर आप इस रेसिपी को ट्राई कर लोगे तो आप भी इस रेसिपी के दीवाने हो जाएंगे। अगर आप पहली बार white sauce pasta बना रहे हैं तो आप इस रेसिपी से आसानी से pasta बना पाएंगे। आइए तो white sauce pasta बनाना शुरू करते हैं।
400 ग्राम pasta लिया है। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें मैंने 6 ग्लासेस पानी के डाले हैं। 6 ग्लास का मतलब यानी कि 1.5 लीटर पानी का डाला है। देखिए पानी में बॉईल आ गया है। अब हम इसके अंदर pasta डाल देंगे। चम्मच नमक का डालेंगे इसके अंदर, 1 चम्मच इसके अंदर तेल डालेंगे। इसे मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने गैस को भी फुल फ्लेम पे रखा हुआ है। pasta में देखिए बॉईल आ गया है। अब हम गैस को मीडियम फ्लेम पे कर देंगे। अब इसको होने देंगे और इसको ज़्यादा भी नहीं पकाना है हमने। अब इसको कवर कर देते हैं। गैस मीडियम कर दिया है। इसको बीच बीच में हम चेक करते रहेंगे कि हमारा pasta अच्छे से हो रहा है और इसको इस तरह से हिलाते रहेंगे ताकि ये आपस में चिपक ना जाए। साथ से यहाँ पे मैंने 1.5 लीटर पानी लिया था, 400 ग्राम यहाँ पे pasta है। 8 मिनट इसको हमने मीडियम गैस पे बनाया है। अब हमारा ये हो चुका है। अब हम गैस बंद कर देंगे। छन्नी लेंगे यहाँ पे, इसको छन्नी में डाल देंगे सारे पास्ते को। देखिए हमारा pasta बिल्कुल नहीं चिपका है, एकदम खिला खिला बना है। ये ठंडा पानी डालेंगे थोड़ा सा, ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। मैंने एक पैन लिया है, उसमें हमने 2 चम्मच तेल के डाले हैं। तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। 6-7 कलियां लहसुन की ली हैं, उनको मैंने बारीक काट लिया है, इसके अंदर डाल देते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस को हमने यहाँ पे फुल फ्लेम पे रखा है। 2 मीडियम साइज़ के प्याज, उनको थोड़ा सा मोटा मोटा काट लिया है, इसे मिक्स कर लेते हैं। प्याज को हमने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, इसको थोड़ा थोड़ा ही ब्राउन करेंगे। अब गैस को यहाँ पे मीडियम कर देते हैं। एक ऑरेंज वाली गाजर, उसको भी मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। रेड गाजर, उसको भी मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। 2 कैप्सिकम, उसको भी बारीक बारीक काट लिया है हमने। भी हरी मिर्च कटी हुई, आधा चम्मच नमक, आधा टीस्पून काली मिर्च। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और गैस को फुल फ्लेम में कर देते हैं। इन सब्जियों को क्रंची होने तक पकाएंगे।
2-3 मिनट हो गए हैं, सब्जियां हमारी अच्छे से क्रंची हो गई हैं। अब हम गैस बंद कर देते हैं। अब हम यहाँ पे whitesauce बनाएंगे। 7 चम्मच मैंने घी के लिए हैं और अब हम यहाँ पे 4 चम्मच मैदे के डालेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम गैस को यहाँ पे स्लो मीडियम में रखेंगे। अब इसको हम रोस्ट करेंगे अच्छे से मैदे को। मैदा हमारा अच्छे से रोस्ट हो गया है। अब हम इसमें दूध डालेंगे। यहाँ पे मैं 2 कप दूध के डाल रही हूँ। ये वाले कप 2 दूध के डाले हैं। ये 240 ml का कप है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे इसमें लंग्स ना आए। इसको लगातार चलाते रहना है आप इस तरह से, इसमें लंग्स नहीं बनने चाहिए। बस इसको लगातार चलाते रहना है आपने, इसमें लंग्स नहीं बनने चाहिए। स्पून काली मिर्च, 1 teaspoon chilli flakes, 1 teaspoon oregano, आधा चम्मच नमक। अब इसको भी 2-3 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें वेजिटेबल्स डाल देंगे। अब इसके अंदर ये वाली वेजिटेबल डालेंगे जो हमने क्रंची क्रंची बनाई थी। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं white sauce pasta को। हमारा pasta एकदम रेडी हो गया है। अब इसको हम एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। गैस बंद कर देते हैं। जाएंगे ना इसको। लास्ट में हम डालेंगे इसमें red chilli flakes, teaspoon oregano.
तो देखिए हमारा यमी white sauce pasta एकदम बनके तैयार हो गया है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। बेल आइकन को तो प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching my videos.